हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज मैं आपके लिए शिक्षा एवं रोजगार से कुछ जुड़ी हुई जो है प्रमुख खबरें लेकर आई हूँ। तो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें और वीडियो को शेयर कर दें। तो चलिए आज की देखते हैं हेडलाइंस। सरकारी नौकरियों में संविदा के प्रस्ताव पर घिरी सरकार और हर जगह विरोध हो रहा है गवर्नमेंट का, ठीक है। नब्बे प्रतिशत छात्र नीट परीक्षा में हुए शामिल, छात्र जनता त्रस्त, सरकार मस्त। लोक सेवा आयोग की महत्वपूर्ण सूचना और अन्य भी महत्वपूर्ण खबरें हैं। तो आइए चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। तो देखिए, हमारी पहली खबर है सरकारी नौकरी में संविदा प्रस्ताव का विरोध। तो देखिए, सरकारी नौकरी से पहले संविदा पर पाँच साल तक काम करने के सरकार के प्रस्ताव का विरोध शुरू हो गया है। रविवार को इसके विरोध में बीएचयू के छात्रों ने जो है प्रदर्शन किया, मार्च निकाला और दोबारा विचार करने की मांग की। तो यही नहीं, कई जगह विरोध हो रहा है, चाहे वो रेलवे के कर्मचारी हो, चाहे शिक्षक भर्ती के कर्म जो है बच्चे हों, चाहे एसएससी के बच्चे हों। अब आप ये देखो कि कई सालों तक तैयारी करो, एग्ज़ाम निकालो, इसके बाद भी रेगुलर नौकरी नहीं मिल पा रही है, है ना। आप ये मुझे बताओ, ठीक है, सरकारी नौकरी का क्या वर्चस्व रह जाएगा। ये तो गवर्नमेंट अच्छी आमादा हो रही है अपने जो है अपने अपना फैसला थोपने पे। देखिए, विपक्ष ने भी जो है नौकरियों में संविदा के प्रस्ताव पर सरकार को घेरा। तो सपा मुखिया ने दी 2022 में सबक सिखाने की चेतावनी। सरकारी नौकरी की शुरुआत में पाँच वर्ष की संविदा के प्रस्ताव ने सूबे की रियासत में हलचल मचा दी है। बेरोजगारी के विषय को लगातार उठा रहे विपक्ष ने जो है इस मुद्दे को हाथों हाथ जो है लपका दिया है, ठीक है। सरकार ने इस प्रस्ताव के जो है विरोध करार देते हुए सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने 2022 में सबक सिखाने की चेतावनी दी है। देखिए, पाँच साल संविदा फिर पक्की होगी नौकरी, ये कहाँ का न्याय है भाई। राज्य सरकार सभी सरकारी विभागों में समूह ख और ग पदों की भर्तियों में पहले पाँच वर्ष के दौरान कर्मचारियों को संविदा के आधार पर नियुक्त करने का विचार कर रही है। संविदा की जो है अवधि के दौरान ऐसे कार्मिक को राज्य सरकार की ओर से नियत वेतन दिया जाएगा और इस अवधि में उन्हें नियमित सरकारी कर्मियों को मिलने वाले सेवा संबंधी लाभ नहीं दिए जाएंगे। अगली खबर है नीट से रिलेटेड, न्यूमेरिकल सवालों में उलझने से बचे, आसान रहा पेपर। यानी कि एनटीए द्वारा कल जो है नीट की परीक्षा हुई और इसमें जो है बच्चे जो है एनसीईआरटी आधारित सवाल पूछे जाने से अभ्यर्थियों को मिली राहत। प्रयागराज के 29 केंद्रों में हुई नीट और बानवे फीसदी रही उपस्थिति। और जो है अगली खबर भी यही है, देखिए जो है नब्बे से बानवे प्रतिशत रही उपस्थिति। कोरोना महामारी के बीच मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश के लिए राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट रविवार को संपन्न हुई। अड़तीस हजार से ज़्यादा केंद्रों पर आयोजित इस परीक्षा में लगभग नब्बे फीसदी छात्र शामिल हुए। कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते परीक्षा केंद्रों पर कड़े जो है एहतियात उपाय किए गए थे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने जो है परीक्षा के समुचित इंतजाम के लिए सभी मुख्यमंत्रियों और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को धन्यवाद दिया।
तो देखिए, अड़तीस हज़ार से ज़्यादा केंद्रों पर हुई परीक्षा और महामारी के चलते केंद्रों पर किए गए थे कड़े एहतियात उपाय। अगली खबर है, जेईई मेन परीक्षा में एलन के टॉप हंड्रेड में 28 विद्यार्थी, यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से जारी जेईई मेन के परिणामों में एलन करियन इंस्टीट्यूट के एक बार फिर बेहतर परिणाम दिया है। इंस्टीट्यूट के निदेशक ब्रिजेश माहेश्वरी ने बताया कि एलन के पाँच स्टूडेंट ने 100 परसेंटाइल प्राप्त किया है। इनमें जो है अखिल जैन, पार्थ द्विवेदी, अखिल अग्रवाल, मोहिंद्र क्लासरूम कोर्स से जो है इस निशांत दूरस्थ शिक्षा से शामिल हैं। अगली खबर है, ऑफलाइन के बाद अब ऑनलाइन होगी पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा। तो पंद्रह को दो पॉलियों में होगी प्रवेश परीक्षा, छात्रों को डेढ़ घंटे पहले पहुँचना होगा। तो प्रदेश के निजी, राजकीय और अनुदानित पॉलिटेक्निक संस्थानों में हुई ऑफलाइन संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2020 के बाद अब विभाग ऑनलाइन परीक्षा जो है कराने की तैयारी कर रहा है। 20 सितंबर को दो पालियों में होने वाली प्रवेश परीक्षा प्रदेश के तेईस जिलों में होगी। अगली बहुत दुखद खबर है, माँ पिताजी मुझे माफ़ करना, मैं अच्छा बेटा नहीं बन पाया। खुदकुशी के पहले प्रतियोगी छात्र ने लिखा सुसाइड नोट। तो पीसीएस मुख्य परीक्षा में हुआ था असफल। एक दिन पहले हुई घटना के बाद मौके पर जुटे छात्रों के बीच यह भी चर्चा थी कि मृतक राजीव ने पीसीएस में चयन न होने से हताश होकर यह कदम उठाया। हालाँकि रविवार को पहुँचे भाई मनोज ने बताया कि 2018 पीसीएस प्री में तो राजीव उत्तीर्ण हुआ था, लेकिन मुख्य परीक्षा में उसे सफलता नहीं मिल सकी थी। कर्नलगंज पुलिस ने बताया कि पोस्टमार्टम के बाद परिजन शव लेकर गृह जनपद रवाना हो गए। तो देखिए, प्रतियोगी छात्र की आत्महत्या से दुख और गुस्सा भी छात्रों में बहुत रोष है, ठीक है। अगली खबर है, गुरु जी को मिलेगा टैबलेट, लगेगी बायोमेट्रिक हाजिरी। तो बेसिक शिक्षा विभाग के परिषदीय स्कूलों के बच्चों की शैक्षिक गुणवत्ता को और निखारने के लिए प्रदेश सरकार की ओर से एक पहल की गई है, जिसमें से 1014 में प्राथमिक व तीन सौ चौवन उच्च प्राथमिक स्कूलों के प्रधानाचार्य को टैबलेट दिए जाएँगे। टैबलेट में बच्चों की ई लर्निंग, स्कूलों की निगरानी से संबंधित सारे ऐप होंगे। टैबलेट खरीदारी के लिए टेंडर की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। तो विभाग से जुड़ा ऐप होगा इंस्टॉल, मिलेगा डेटा प्लान। तो देखिए, अगली खबर भी त्रस्त कर देने वाली है। निजीकरण के विरोध में आज से सप्ताह भर जन जागरण करेंगे रेलवे कर्मचारी। तो भाजपा की ओर से जहां पीएम मोदी के जन्मदिन के अवसर पर सप्ताह भर के लिए सेवा सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है, तो वहीं रेलकर्मी इस अवधि में निजीकरण समेत तमाम मुद्दों को लेकर जन जागरण सप्ताह आयोजित करने जा रहे हैं। इस दौरान 14 से 19 सितंबर तक north central railway men's union द्वारा तमाम कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। तो एल आई इधर देखिए एलआईसी हो चाहे रेलवे हो, इधर देखिए गवर्नमेंट जॉब खत्म कर रहे हैं, हर जगह त्राहिमाम मचा है। इस सरकार को हम दिखा देना होगा कि ये ये जो गवर्नमेंट है ये जो है हमारे दम पे बनी है, लोकतांत्रिक सरकार है, ठीक है। तो जनता को अब ये दिखा देना होगा कि जो सरकार जो है अपनी मनमानी नहीं कर सकती। तो एलआईसी के निजीकरण के विरोध में विधायक को दिया जाएगा ज्ञापन।
अगली खबर है लोक सेवा आयोग से रिलेटेड कि एसीएफ आरएफओ 2017 का रिजल्ट इसी सप्ताह आने की उम्मीद। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इसी सप्ताह एसीएफ आरएफओ यानी कि सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी 2017 का अंतिम रिजल्ट जारी कर सकता है। पीसीएस 2018 के अंतिम रिजल्ट 11 सितंबर को जारी हो चुके हैं और अब आयोग का पूरा जोर एसीएफ आरएफओ का काम तेजी से निस्तारित करने पर है। अब इधर देखिए 50 साल की उम्र पार कर पुलिस कर्मियों पर गिर सकती है गाज। तो 50 की उम्र पार कर चुके इंस्पेक्टर, दरोगा, सिपाही को जबरन रिटायर करने की सुगबुगाहट से जो है खलबली मच गई है। ऐसे पुलिस कर्मियों की सूची तैयार की जा रही है जिससे दागी पुलिस वालों की नींद उड़ उड़ी हुई है। बीमारी के बहाने मन चाही पोस्टिंग पाने वाले भी परेशान हैं। मलाईदार पोस्टिंग का लाभ उठा रहे पुलिस कर्मियों में ज़्यादा बेचैनी देखी जा रही है। जिले और रेंज पुलिस की गोपनीय विभाग में सूची तैयार करने की तैयारी शुरू हो गई है। माना जा रहा है कि जिले में तैनात 2800 में से जो है पाँच प्रतिशत यानी डेढ़ सौ पुलिसकर्मियों पर गाज गिर सकती है। अगली खबर लोक सेवा आयोग की है तो जो है सीबीआई टीम लौटी, कई पूर्व अफसर दिल्ली तलब। तो एक सप्ताह तक प्रयागराज में सक्रिय रही सीबीआई की टीम शनिवार देर रात दिल्ली लौट आई। सीबीआई ने आयोग के कुछ पूर्व सचिवों और पूर्व जो है परीक्षा नियंत्रकों को दिल्ली स्थित मुख्यालय तलब किया और इसके साथ ही उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के 10 अधिकारी जो है कर्मचारियों को नोटिस देकर दिल्ली बुलाया गया है और पीसीएस 2015 अपर निजी सचिव एपीएस 2010 की परीक्षा में बड़े पैमाने पर मिली गड़बड़ी। तो देखिए, अभ्यर्थियों को उम्मीद है कि इस बार होगी बड़ी कार्यवाही। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को उम्मीद है कि परीक्षाओं में धांधली के मामले में सीबीआई इस बार बड़ी कार्यवाही करेगी और इस बार तमाम अभ्यर्थी अपनी शिकायत दर्ज कराने सीबीआई के गोविंदपुर स्थित कैंप कार्यालय भी गए थे। तो चलिए, समाप्त हो रहा है यहीं पे आज का अपडेट और जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा guys. Thank you very much.